नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 8 July 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी चंद्रदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज सोमवार है, आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष की आज तृतीया तिथि है। पुष्य नक्षत्र प्रातः छह बजकर के तीन मिनट तक और इसके पश्चात आश्लेषा नक्षत्र है। वज्र योग तैतिल करण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज कर्क राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के छत्तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के तीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज सूर्योदय से प्रातः छह बजकर के तीन मिनट तक, जब तक कि पुष्य नक्षत्र है, सर्वार्थ सिद्धि योग है, तो कोई ऐसा विशेष जरूरी कार्य है जो प्रातःकाल छह बजकर के तीन मिनट तक संपन्न हो सकता है, तो आप उसे अवश्य ही सर्वार्थ सिद्धि योग में कीजिए, क्योंकि सर्वार्थ सिद्धि योग में कोई भी कार्य किया जाए, प्रारंभ किया जाए, वो कार्य शीघ्र ही सिद्धि प्रदायक होता है। क्या आपकी जन्म कुंडली में कोई भी ग्रह उच्च का या नीच का है? क्या आपके लग्नेश कोई क्रूर ग्रह जैसे सूर्य, चंद्रमा, मंगल, सूर्य, मंगल, शनि ऐसे ग्रह हैं? सात ऐसे ग्रह संयोग, संयोगों की चर्चा आज दिव्य महाप्रयोग में आपके लिए लेकर के मैं आया हूं, जिसका आपकी जन्म कुंडली में होना इस बात की सूचना देता है कि अपना भाग्य तो आप स्वयं लिखने वाले हैं, क्योंकि ये अधिकार विधाता ने ही आपको इस कलयुग में दिया हुआ है। दिव्य महाप्रयोग आज का बड़ा ही दिव्य है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 13 जुलाई दिन शनिवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। मंगल मेष राशि में संचरण कर रहे हैं तो वहीं गुरु वृषभ में, सूर्य का संचरण मिथुन में है, शुक्र बुध और चंद्रमा ये तीन ग्रह युति बनाकर कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं, केतु कन्या में है, शनिदेव वक्र अवस्था में कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं और राहु मीन में है। यह है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में आज चंद्रमा का जो संचरण है प्रातःकाल थोड़ी देर तक शनिदेव के नक्षत्र में रहेंगे, इसके पश्चात पूरे दिन ये चंद्रमा बुध के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। तो बुध के नक्षत्र में संचरण करे चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं। सोमवार का दिन है, सौम्यवार, और बुध सौम्य ग्रह हैं, तो सौम्य ग्रह के ही नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। अब देखा जाए तो ये चंद्रमा वैसे तो पापग्रह बने हुए हैं, क्योंकि सूर्य से जितना दूरी का इनका संबंध बनता है तब ये शुभ ग्रह बनते हैं, तो अभी तृतीया के आसपास के चंद्रमा पापग्रह ही रहते हैं। और ये चंद्रमा राहु की दृष्टि से दृष्ट, मंगल की दृष्टि से दृष्ट। हालांकि ये चंद्रमा गुरु के साथ लाभ संबंध बनाए हुए हैं, पर शनिदेव के साथ षडाष्टक संबंध है। नौकरी करने वालों के लिए सप्ताह का आज पहला दिन होता है। आपके कार्यस्थल पर कैसा व्यतीत होने वाला है आज का ये दिन आपके लिए? कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है, और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है? कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए, और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए? मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप? कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं? इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो मेरे नए दर्शक जो इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपकी जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 13 जुलाई दिन शनिवार, काले रंग का वस्त्र यदि धारण करना है तो उसका मुहूर्त मिल रहा है। पूर्व दिशा को छोड़कर आप सभी दिशाओं की यात्रा उस दिन संपन्न कर सकते हैं, बस पूर्व दिशा की यात्रा आपको नहीं करनी है। और ये दोनों ही कार्य प्रातः सात बजकर के पचपन मिनट से सुबह नौ बजे तक सिंह लग्न के बीच आप संपन्न कर सकते हैं। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के आपको चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, ज्योतिष सीखना चाहते हैं, ज्योतिष को समझना चाहते हैं, भलीभांति महसूस करना चाहते हैं, ग्रहों को महसूस करना चाहते हैं, ग्रहों के इन प्रभावों को अपने ऊपर समझना चाहते हैं, ये बेहद आसान है। ये बेहद आसान है आपके लिए। इसके लिए कुछ विशेष नहीं करना। आप इस प्लेलिस्ट पर आइए, यहां ऊपर मैंने अभी भी जो लिंक दिया है इसको क्लिक करिए और इस प्लेलिस्ट के सभी वीडियोज एक एक करके देखिए और विश्वास मानिए आप ज्योतिष की उन गहराइयों में इतनी आसानी से उतर जाएंगे जितना कि आपने कभी सोचा ना हो। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर, क्योंकि आज का दिव्य महाप्रयोग बड़ा ही दिव्य है, अद्भुत है। खोलिए अपनी जन्म कुंडली और मिलाइए। प्रिय दर्शकों, आज जिस सिद्धांत को मैं आपको बताने जा रहा हूं, जो सूत्र आपको आपकी कुंडली में बताने जा रहा हूं, यहां यह जान लीजिए कि इसमें एक भी योग ऐसा नहीं है जो इस बात की पुष्टि करता है कि ऐसा जातक कोई विशेष साधक प्रवृत्ति का व्यक्ति होगा। मैं सदैव अपने कार्यक्रमों में एक बात कहा करता हूं, आपने मेरे मुंह से सुना होगा, नीच ग्रह उच्च ग्रह, इन दोनों को समझना बहुत जरूरी है। प्रायः नीच ग्रह और उच्च ग्रह के जो विश्लेषण हमें प्राप्त हैं वो उतने सही नहीं हैं। ये सदैव समझना जरूरी है कि नीच ग्रह और उच्च ग्रह ये दोनों अपने अपने पलड़े की पलड़े पर बराबर स्थिति में है। जितना बली नीच का ग्रह उतना ही बली उच्च का ग्रह। ऐसा नहीं है कि उच्च का ग्रह विशेष बली, नीच का ग्रह विशेष कमजोर, नहीं, ये दोनों ही बलवान हैं। ये दोनों ही ग्रह की एक विशेष स्थिति है जहां ग्रह अपने आप में बलवान अवस्था में है। लेकिन मैं हमेशा बताया करता हूं आपको कि ज्योतिष वेद का नेत्र है, फलतः यहां ग्रहों के जो विश्लेषण हैं वो मूलतः आपके जीवन काल में आध्यात्म के दृष्टिकोण से देखे गए हैं। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से आप कितना ऊपर उठने वाले हैं और इसमें ग्रहों का उच्चत्व यानी उस तत्व का आपके अंदर बलाबल आपको विशेष रूप से आध्यात्मिक दृष्टिकोण से सबल बनाता है। तो वहीं ग्रह का नीचत्व उस ग्रह की एक अलग विकृत अवस्था जो आपको इस वर्तमान भौतिक सुखों की ओर जाने को बाध्य करने वाली है। प्रिय दर्शकों, किसी भी जन्म कुंडली में किसी नीच ग्रह पर उच्च ग्रह की दृष्टि हो। प्रिय दर्शकों, अब इस सूत्र को ध्यान से सुनिए, अपनी जन्म कुंडली में मिलाइए। नीच और उच्च ग्रह के प्रभाव को लेकर ज्योतिष के जो मनीषी हैं उनमें जो चर्चाएं पूर्व में हुई हैं वो बहुत समुचित समझ में नहीं आती। नीच के ग्रह को सदैव बुरा माना गया है, हालांकि उनका बुरा मानना भी बिल्कुल श्रेष्ठ था। क्यों? क्योंकि वो ज्योतिष को केवल और केवल वेद के नेत्र के रूप में देख रहे थे। तो जो वेद का नेत्र है और वेदो नारायण साक्षात, तो सीधी सी बात है वहां नीच को बुरे के रूप में ही देखा जाएगा। लेकिन आज हम इस कलयुग में केवल और केवल भौतिक सुखों की चर्चा के लिए ज्योतिष का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर बात केवल और केवल आध्यात्म की, परमात्मा को प्राप्त करने की अगर हम चर्चा करेंगे तो सीधी सी बात है वहां नीच के ग्रह की चर्चा केवल और केवल बुरे प्रभाव के रूप में होगी। अब ध्यान से सूत्र को समझिए कि कोई भी नीच का ग्रह हो आपकी कुंडली में और उस पर उच्च के ग्रह की दृष्टि पड़ जाए तो समझिए कि नीच का ग्रह स्वयं बलवान होता है, भौतिक सुखों की प्राप्ति हेतु जातक को आकृष्ट करता है। देखिए, उच्च का ग्रह और नीच का ग्रह अगर आप इसको एक तराजू पर रखें तो दोनों अपने अपने पलड़े पर बराबर हैं। ऐसा नहीं है कि उच्च का ग्रह कोई विशेष अच्छी स्थिति में है और नीच का ग्रह कोई विशेष बुरी स्थिति में है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उच्च का जो ग्रह है वो आध्यात्मिक दृष्टिकोण से श्रेष्ठ माना गया है, नीच का ग्रह भौतिक दृष्टिकोण से। अब जरा गौर से समझिए कि आज हमें चाहिए क्या, हमें केवल और केवल भौतिक सुख ही तो चाहिए होगा। तो उस अवस्था में जन्म कुंडली में कोई भी ग्रह जब नीच का होगा, एक और बात समझिए, इस सृष्टि का एक रूल है कि केवल बुरा हो तो भी ठीक नहीं है, केवल अच्छा हो तो भी ठीक नहीं है। वो सीधा पेड़ जिस पर फल भी हो सबसे ज्यादा पत्थर मारे जाएंगे और सबसे पहले उसी को काटा जाता है। यानी बीचों बीच की स्थिति, यानी ऐसी स्थिति जहां भौतिक सुखों की ओर भागने की चाहत है, भाग भी रहा है बंदा, पर उच्च के ग्रह की दृष्टि के कारण उसके हृदय में कहीं ना कहीं आत्मबोध है। तो ये स्थिति जातक को सर्वश्रेष्ठतम अवस्था पर लेकर के जाएगी, यानी ऐसा जातक स्वयं अपने भाग्य का निर्माता बनेगा। वहीं जन्म कुंडली में उच्च के ग्रह पर किसी बलवान पाप ग्रह की दृष्टि हो, ये ध्यान से सुनिएगा, यहां मैंने क्या सिद्धांत बताया कि उच्च का कोई ग्रह हो और उस पर बलवान पापग्रह की दृष्टि, ये लगभग लगभग वैसा ही है कि सीधा पेड़ है, खाली सीधा होने से बात नहीं बनेगा, उसमें कुछ कांटे हो तो भी ज्यादा अच्छा रहेगा। वहीं जन्म कुंडली में बलवान पापग्रह पर उच्च के और बली शुभ ग्रह की दृष्टि हुई, ठीक उल्टा सिद्धांत हुआ उसका। प्रिय दर्शकों, एक और सिद्धांत है कि लग्नेश जन्म कुंडली में कैसे हो, तो लग्नेश जन्म कुंडली में कोई पापग्रह हो। अब पापग्रह कौन कौन या क्रूर ग्रह शब्द का इस्तेमाल आप कर लीजिए, तो सूर्य, मंगल, शनि, ये सब के सब क्रूर अथवा पापग्रह हैं। अब ऐसा लग्नेश कैसा हो तो बली हो। अब इस सिद्धांत को भी जरा एक बार समझ लीजिए। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में जब लग्नेश कोई क्रूर अथवा पापग्रह हो तो जातक की चाहत भौतिक सुखों की को प्राप्त करने की खूब ज्यादा हो जाती है, और ऐसे में ऐसे बलवान लग्नेश पर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि हो, जैसे गुरु की दृष्टि हो, तो आप समझ सकते हैं कितनी अद्भुत स्थिति है। इसको थोड़ा हम और करीब से समझने का प्रयत्न करते हैं।
जन्म कुंडली में मान लीजिए कि सिंह लग्न की कुंडली है, सूर्य बली है और ऐसे बलवान सूर्य पर गुरु की दृष्टि पड़ जाए, आप समझ सकते हैं कितना अद्भुत योग बन जाएगा। मंगल है, कितना अद्भुत योग बन जाएगा। जातक कुछ भी प्राप्त करने का प्रयत्न करे, क्या उसके लिए कुछ भी मुश्किल है? वैसे ही शनि है लग्नेश, बली अवस्था में है, गुरु की दृष्टि पड़ जाए, जातक के अंदर जो भौतिक सुख है, आप जानते हैं शनिदेव कौन है, भौतिक सुख प्राप्त करने की चाहत तो होगी, साथ ही साथ उसका आध्यात्म, आध्यात्मिक चेतना भी जो है उसकी जागृत होगी। एक और सूत्र आपको बताता हूं, यह भी बड़ा अद्भुत है कि जातक का जो जन्म है वो मध्य दोपहरी में हुई हो, बारह बजे हुआ हो, ठीक बारह बजे भगवान राम के जन्म का समय, और या फिर मध्य रात्रि में ठीक बारह बजे भगवान श्री कृष्ण के जन्म का समय, ये भी अपने आप में बहुत श्रेष्ठ माना गया है। एक और सिद्धांत सुनिए, जन्म कुंडली में शनि जो है, मंगल जो है वो शत्रु राशि में हो, जो उनके शत्रु ग्रह हैं, जैसे शनि हैं, जैसे बुध हैं, तो ये शत्रु ग्रह हैं उनके, तो शत्रु ग्रह में मंगल स्थित हो और ऐसे मंगल पर उनके मित्र की, और वो भी कैसे मित्र, तो शुभ ग्रह की दृष्टि हो, यानी देवगुरु की दृष्टि हो, तो शत्रु राशि में बैठा मंगल बहुत प्रभावशाली हो जाता है, बहुत प्रबल हो जाता है। और ऐसे मंगल पर गुरु इत्यादि ग्रह की दृष्टि पड़ जाए तो अपने आप में अभूतपूर्व है। एक और सातवां सिद्धांत है जो कहता है कि जन्म कुंडली में उच्च के जो ग्रह हैं वो चार हों अथवा नीच के ग्रह चार हों। यह भी सिद्धांत बहुत ध्यान से सुनिएगा कि उच्च के ग्रह कम से कम चार हों कुंडली में और नीच के ग्रह भी कम से कम चार हों, मतलब दोनों नहीं कह रहा हूं, दोनों में से कोई एक, या तो उच्च के हों या नीच के हों, तब भी अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति उत्पन्न होती। इसे भी महाराज योग कहा गया है। परंतु कई ऐसी कुंडलियां मेरे सामने आई जहां ऐसा जातक जूझ रहा है, परंतु मैंने जब गहराई से दिखाया आप लोगों को, कई वीडियो भी मैंने दिखाए हैं जिसमें ज्यादातर ग्रह या तो मृत थे या बलहीन थे या नौमांस में उनकी स्थिति अच्छी नहीं थी। नीच के ग्रह भी जातक को उतना ही बल देते हैं। मैं फिर वही बात अंत में दोहरा देता हूं कि हम बात उस ग्रह के इस प्रभाव को लेकर के नहीं कह रहे हैं कि वो जातक को सात्विक दृष्टिकोण देगा। हम इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि वो ग्रह जातक को भौतिक सुख प्राप्त करने के लिए बाध्य करेगा। और हम ये कह सकते हैं कि ऐसा जातक अपने जीवन काल में हर तरह की सुख सुविधाओं को प्राप्त करेगा, हर तरह की सुख सुविधाओं को भोगने वाला होगा। और तो और ऐसे जातक को विधाता से एक अधिकार प्राप्त है, एक वरदान प्राप्त है कि अपने भाग्य का, भाग्य का लेखन भी वो स्वयं करेगा। आजमा लीजिए। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि।
मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज चतुर्थ में है और ये चंद्रमा आज पूरे दिन प्रातःकाल थोड़ी देर तक शनिदेव के नक्षत्र में रहेंगे, इसके पश्चात पूरे दिन बुध के नक्षत्र में है और आप बुध के ही प्रभाव में हैं। तो आपको एक काम करना है, पहले तो तुलसी जी का एक पत्ता ले लीजिए और उस पत्ते पर अपनी उंगली से अपनी मन की कामना सोचते हुए लाल चंदन का एक टीका लगा दीजिए, बस इतना ही कर लेना है। और उस पत्ते को पूरे दिन अपने पास रखिए और सायंकाल ला करके तुलसी जी की जड़ में अर्पित कर दीजिएगा। इतना कर देने भर मात्र से आज आपके बुध का प्रभाव आपके पक्ष में, जो कैसा प्रभाव देखा जाए तो सकारात्मक प्रभाव आपके पक्ष में होगा। मन भी स्थिर होगा, कार्य में मन भी लगेगा और कार्यस्थल पर भी देखें तो आज आपका दिन बहुत बढ़िया होगा। वहीं विपरीत से भी आपको आज खूब सहयोग मिलने वाला है। अगर आप स्वतंत्र व्यापारी हैं तो आज के दिन को मैं आपके लिए बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यापार आपका बहुत बढ़िया चलने वाला है। और अगर आप साझेदारी में व्यापार करते हैं तो भी आपको फायदा होने वाला है। साझेदारी में लाभ थोड़ा कम होगा, लेकिन इतना फायदा तो होगा ही कि ठीक ठाक कहूंगा। कुल मिलाकर के दिन अच्छा है आपका। आज कोई भी बड़ा फैसला ले रहे हैं या तो पहले न लीजिए, ले रहे हैं तो जीवन साथी, माता पिता, शुभ चिंतक, पार्टनर सबसे राय मशवरा करके लीजिए। मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों की यदि मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बेहद खास सिद्ध होने वाला है। सुखद परिणाम लेकर के आ रहा है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आपके स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं, परंतु पहले से ही आपको किसी भी प्रकार के एलर्जी वाली परेशानी है, एलर्जी से जूझ रहे हैं, तब आपको ध्यान देना पड़ेगा, तब आपको परेशानी हो सकती है। लकी अंक आपके लिए आज नौ है और लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश इत्यादि करते हैं तो अवश्य करिए। बात वृषभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज तीसरे में संचरण। ये चंद्रमा पूरे दिन शनिदेव और फिर बुध के नक्षत्र में शुक्र के प्रभाव में है। बहुत बढ़िया। स्नान के जल में इलायची के सात दाने, थोड़ा सा रोली और थोड़ा गुलाब जल, ये सब डाल करके उसको मिला लीजिएगा और उसी जल से स्नान करिएगा। शुक्र का प्रभाव, शुक्र का प्रभाव और बढ़ जाएगा, आमदनी में वृद्धि होगी। पारिवारिक जीवन हो, पेशेवर जीवन हो, हर जगह आपका दिन और श्रेष्ठ हो जाएगा। और तो और हर जगह, चाहे आप किसी भी क्षेत्र में हो, संतुलन बनाए रखेंगे आप, या यूं समझ लीजिए कि संतुलन बनाए रखने में आप कामयाब हो जाएंगे। कुल मिलाकर के आज के दिन को मैं आपके लिए खुशियों भरा कहूंगा। कार्य क्षेत्र में कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको मिलने वाली, कोई बड़ी उपलब्धि आपके नाम होने वाली है। और अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो उच्चाधिकारी अगर आपका काम उन तक पहुंच जाता है तो आपके समझ लीजिए कि पद में वृद्धि तय है। कारोबारियों की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। लाभ के दृष्टिकोण से भी दिन अच्छा है, पर बिना सोचे समझे बोलना, हर बात में टीका टिप्पणी करना यह आपके लिए ठीक दिखाई नहीं पड़ रहा है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं साधारणतया ठीक ही कहूंगा। लव लाइफ में वैसे कोई परेशानी नहीं है, प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। पूर्व से चली आ रही कोई परेशानी थी वो यथावत बनी रहेगी, उसमें चेंज नहीं होगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जोड़ों के दर्द से आज आप परेशान हो सकते हैं, तो स्वास्थ्य का ख्याल आपको रखना पड़ेगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन है और लकी कलर आपके लिए आज क्रीम। निवेश आप करें। मिथुन के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज दूसरे में होना, ये चंद्रमा आज शनिदेव के नक्षत्र में प्रातःकाल तक थोड़ी देर और इसके पश्चात फिर पूरे दिन बुध के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। अब गौर करिए तो बुध के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण गुरु के प्रभाव में आज आप पूरे दिन दिखाई पड़ रहे हैं। गुरु को बल दीजिए, केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइए, जिह्वा पर लगाइए, ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरवे नमः इस बीज मंत्र का 108 बार जप कर लीजिए, फायदा मिलेगा। गोचर कुंडली में दूसरे का चंद्रमा आपके पक्ष में जाने वाला है, पर धैर्य रखना होगा, खान पान पर नियंत्रण रखना होगा, सफलता आपके कदमों में होगी। जो भी कार्य आप कर रहे हैं, बस एक मूल मंत्र है मेरी तरफ से, पारदर्शिता के साथ। जो भी बड़ा फैसला कर रहे हैं, जो आपके अपने शुभचिंतक हैं उनको विश्वास में लेकर के। बाकी कार्यक्षेत्र में ही देखिए तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया होने वाला है। कामकाज थोड़ा ज्यादा भी होता है तब भी आप उसे बहुत आसानी से पूरा पूरा कर लेंगे। लापरवाही नहीं करिएगा, काम से जी मत चुराइएगा, मद्यपान मांसाहार से दूरी बना करके रखिएगा। और अगर आपके किसी अपने प्रेमी के साथ, रिश्तेदार के साथ, जीवन साथी हो, माता पिता हो, किसी बात को लेकर के अनबन है तो उसे सुलझाने का प्रयत्न विशेष रूप से करिएगा। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो अवश्य कर लीजिएगा, क्योंकि निवेश का फैसला आज आपके लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है। बाकी एक और बात आपको बता देता हूं, कुल मिलाकर के दिन सफलता प्रदान करने वाला है। ज्यादा कमाने के लोभ में आकर के शेयर मार्केट में पैसा गंवा मत बैठिएगा, सो सोच समझ करके निवेश करिए और बहुत जोखिम मत लीजिए। प्रेम संबंध में मजबूती आएगी। और विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन बहुत बढ़िया है, आप मेहनत से पीछे मत हटिए। हर फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन श्रेष्ठ दिखाई पड़ रहा है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है, स्वास्थ्य आपका ठीक दिखाई पड़ रहा है। लकी अंक आपके लिए आज सात है और लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश आप करिए, जोखिम भरा निवेश मत कीजिएगा। बात कर्क की कर लेते हैं। कर्क के जातकों के लिए गोचर कुंडली की स्थिति को देखें तो चंद्रमा आपकी राशि पर है। ये चंद्रमा प्रातः शनि और फिर पूरे दिन बुध के नक्षत्र में शुक्र के प्रभाव में है। आप शुक्र के प्रभाव में होने से कोई दिक्कत नहीं। स्त्री वर्ग का सम्मान करना है। स्नान के जल में इलायची के सात दाने, थोड़ी सी रोली डाल लीजिएगा एक चुटकी, गुलाब जल का कुछ बूंद मिला लीजिएगा और फिर इसी जल से स्नान करिए।
बाकी इससे आपको फायदा मिलेगा, चाहे वो आर्थिक दृष्टिकोण से देखें, पारिवारिक दृष्टिकोण से देखें, कार्यक्षेत्र के दृष्टिकोण से देखें, हर तरह से दिन आपके लिए अनुकूल बना रहेगा। और रिश्तों में भी नजदीकी आएगी, यदि कोई अनबन चली आ रही थी तो वो दूर हो जाएगी। कार्यस्थल पर ही देखिए तो किसी सहकर्मी के साथ यदि अनबन या ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई थी जो आप नहीं चाहते थे, उसमें सुधार होगा। विशेष करके विपरीत के साथ यदि संबंध आपके खराब हो गए हैं तो उससे ठीक करने के लिए आज का दिन बढ़िया है। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं सफलता प्रदायक कहूंगा। व्यापार आपके लिए हर तरह से बहुत बढ़िया रहने वाला है। वाणी पर नियंत्रण जरूरी है। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। व्यापार में सफलता मिलने वाली है। जोश में आकर के किसी के लिए ऐसा कुछ मत बोल दीजिएगा जो सामने वाले को चुभ जाए। ये बात विशेष रूप से आप अपने दाम्पत्य जीवन में लागू रखिए। अपने जीवन साथी को ऐसी कोई बात मत बोलिए जिससे जीवन साथी के मन को ये बात आपकी चुभे। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं अनुकूल कहूंगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन ठीक है। हाँ, थोड़ी नकारात्मकता आलस्य को लेकर के दिखाई पड़ रही, लेकिन थोड़ा सावधानी बरतिए, मन पढ़ाई में लगाइए, कोई दिक्कत नहीं। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य की कोई विशेष चिंता नहीं है। आलस्य ही आज आपका सबसे बड़ा शत्रु है, सबसे बड़ा रोग है। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज हल्का हरा है। निवेश आप करें। सिंह के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज बारहवें में होना। ये चंद्रमा बुध शनि के नक्षत्र में, इसके पश्चात पूरे दिन बुध के नक्षत्र में रहेंगे और आप पर बुध का ही प्रभाव है। तुलसी जी का एक पत्ता लीजिए, उस पर अनामिका उंगली से अपनी कामना सोचते हुए चंदन का एक टीका लगा करके अपने पास पूरे दिन रखे रहिए और शाम को वही पत्ता तुलसी जी के जड़ में डाल दीजिएगा। समझ लीजिए आपकी कामना इसी से पूर्ण होगी। बाकी कार्यक्षेत्र के दृष्टिकोण से देखें तो आज का दिन आपके लिए बढ़िया जाने वाला है। हाँ, व्यर्थ के व्यय से आप परेशान रहेंगे, धन संचित न हो पाने के कारण थोड़े परेशान रहेंगे। वहीं सामाजिक तौर पर देखें तो आपको खुद पर नियंत्रण रखना होगा ताकि आपकी छवि खराब ना हो और अपना व्यवहार लोगों के साथ ऐसा मत करिएगा जिससे लोग आपको किसी भी तरह से अहंकारी समझे। नौकरी के लिए प्रयास करें, सफलता मिलेगी। नई नौकरी का प्रस्ताव मिलेगा। नौकरी में परिवर्तन की सोच रहे हैं, आपका काम बनने वाला है। बाकी कार्यस्थल पर भी देखें तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से भी दिन ठीक है। व्यापार को लेकर के यदि कोई यात्रा कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी। और कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो मेरी सलाह है कि पूर्व के कार्य पूर्ण करके ही कोई नया कार्य शुरू करिएगा। किसी नए कार्य को शुरू करने के लिए दिन बहुत अच्छा नहीं है। झूठ बोलने से आज आपको बचना होगा। झूठ के कारण आज आपको परेशानी हो सकती है। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर बनाए रखने का प्रयत्न करिएगा। बात विद्यार्थियों की करें तो आज का दिन अच्छा है आपके लिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कफ जन्य रोग की संभावना दिखाई पड़ रही है। आंखों में जलन की शिकायत भी संभव है। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप जानकार की राय से करें।
बात कन्या की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से लाभ में होना, ये चंद्रमा शनि बुध के नक्षत्र में पूरे दिन और आज की जो ग्रह स्थिति है आपके लिए देखा जाए तो आपके लिए बहुत पक्ष में है, क्योंकि आप शुक्र के प्रभाव में हैं और शुक्र के प्रभाव में आपका होना आपके लिए हर तरह से श्रेष्ठ फल प्रदायक बना हुआ है। स्नान के जल में सात इलायची के दाने, थोड़ा रोली और एक चुटकी और दो चार बूंद गुलाब जल का मिलाकर के इसी जल से स्नान करिएगा। बाकी देखा जाए तो लाभ का जो चंद्रमा है आपके आत्मविश्वास में वृद्धि करेगा। पारिवारिक जीवन में भी सुख सुविधाओं की वृद्धि होने वाली है। किसी भी तरह की समस्या से जूझ रहे थे उस समस्या का समाधान हो जाएगा। पूर्व के किए कार्य का आपको संपूर्ण लाभ मिलेगा। कुल मिलाकर के आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। कार्यस्थल पर भी देखें तो उच्चाधिकारियों से यदि किसी भी तरह की कोई अनबन या परेशानी हो गई थी, संबंध मधुर हो जाने वाला है। यानी यूं समझ लीजिए कि जैसे भाग्य का साथ आपको मिलेगा। व्यापार संबंधित कोई परेशानी है, कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई मसला है, वहां पर भी सब कुछ आपके पक्ष में होने वाला है। रिश्तों में मजबूती आएगी। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से दिन बहुत बढ़िया है। धन उधार लेन देन के दृष्टिकोण से दिन ठीक नहीं है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं करिए। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो बहुत बढ़िया है दिन, विशेष करके मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए हर तरह से आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य के मामले में भी कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। मामूली नींद से संबंधित परेशानी आपको देखने को मिल सकती है, बाकी ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज चार और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश अवश्य करिए। तुला के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज दसम का संचरण देखा जाए तो शनिदेव और फिर बुध के नक्षत्र में पूरे दिन चंद्रमा संचरण कर रहे हैं। यह ग्रह स्थिति आपके लिए अच्छी है, परंतु आप गुरु के प्रभाव में हैं तो थोड़ी सी उपाय की आवश्यकता आपको पड़ेगी। वो उपाय मैं आपको बताता हूं। किसी सिद्ध संत के समाधि पर जाकर के आज दर्शन करिए, वहां पीले रंग का पुष्प जाकर के अर्पित करिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। हो सके तो पीले रंग का चंदन भी आप दान करा सकते हैं, इससे भी फायदा आपको मिलेगा। सारे जरूरी काम आपको आज निपटाने हैं, परंतु एक के बाद एक काम में हाथ डालिए, एक सारे एक साथ सारे काम मत ले लीजिए, इससे आप मुसीबत में पड़ेंगे। करियर को लेकर के थोड़ी चिंता दिखाई पड़ रही है। बाकी एक अच्छी बात यह है कि कार्यस्थल पर आपको सहयोग मिलेगा और सहयोग से ही आपके सारे काम बनेंगे। विपरीत का सहयोग आज आपको विशेष रूप से प्राप्त होगा और किसी बुजुर्ग की सहायता से भी आपके काम बनने वाले हैं। विशेष करके अचल संपत्ति से संबंधित मामलों में बुजुर्ग की सहायता ही आपके लिए अनुकूल फल प्रदान करने वाली बनेगी। व्यापारियों के लिए बढ़िया दिन, यात्रा आप कर सकते हैं। विवाद से जितना हो सके दूरी बना करके रखिएगा, विवाद से आपको परेशानी होगी। कर्ज लेन देन के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत अच्छा तो नहीं कहूंगा। जीवन साथी का सलाह और जीवन साथी का सहयोग आपके लिए विशेष फायदेमंद है। विद्यार्थी वर्ग थोड़े तनाव में रहेंगे आप, कॉन्फिडेंस में कमी महसूस करेंगे आप। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पेट जन्य रोग की संभावना है। खान पान पर नियंत्रण जरूरी है। लकी अंक आपके लिए आज चार है और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप ना करें, करते हैं तो जानकार की राय से।
वृश्चिक के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज नवम का संचरण है। अभी चंद्रमा देखा जाए तो शनि और फिर पूरे दिन बुध के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं और गोचर कुंडली की स्थिति के हिसाब से आपकी राशि से नवम में ये जो बुध, बुध चंद्रमा का संचरण है, ये आपके लिए बेहद लाभमंद लाभप्रद स्थिति उत्पन्न करके करेगा, क्योंकि आप गुरु के प्रभाव में और गुरु के प्रभाव में आपका होना आपके लाभप्रद है। केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइए। गुरु के बीज मंत्र ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः, इस बीज मंत्र का 108 बार जप करिए, फायदा आपको मिलेगा। बाकी देखा जाए तो गोचर कुंडली में भाग्य का जो चंद्रमा है आपको आपकी अपनी जो शक्ति है, जो ताकत है, वो प्रदान करेगा। आप हर तरह की कठिनाइयों पर विजय हासिल करेंगे। चूंकि भाग्य आपके साथ है, सो आप कदम अपना आगे बढ़ाते चले जाइए। आपको रुकने की आवश्यकता नहीं है, पीछे मुड़कर देखने की आवश्यकता नहीं, बस आगे बढ़ते चले जाने की आवश्यकता है। विदेश यात्रा के लिए प्लानिंग बना रहे थे तो आपका ये काम बनने वाला है। कार्य क्षेत्र में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे थे, करिए। आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। कोई बड़ी डील आपकी होने वाली है, कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। वही बात है कि यदि व्यापारियों की करें तो व्यापारिक दृष्टिकोण से भी आज का दिन बहुत बढ़िया है, विशेष धन प्रदायक है दिन। तो वहीं किसी करीबी मित्र की मदद से आज आपका कोई रुका हुआ कार्य बनने वाला है। जरूरत से ज्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। काम के बोझ को लेकर के भी आप टेंशन में आ सकते हैं, तो इससे भी जरा बचिए। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय दिखाई पड़ रहा है। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मानसिक तनाव आज आपको रहेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी तो नहीं है। पिता के स्वास्थ्य का जरा ख्याल रख लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज चार और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश आप अवश्य करिए। धनु के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज अष्टम में संचरण कर रहे हैं और ये चंद्रमा आज बुध के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं, बुध के ही प्रभाव में है। आप थोड़ा सचेत रहना होगा, सावधान रहना होगा। तुलसी के पत्ते पर अनामिका उंगली से एक तिलक लगा करके अपनी कामना सोचते हुए उस पत्ते को दिन भर अपने पास रखिए। सायंकाल उस पत्ते को तुलसी जी की जड़ में ही अर्पित कर दीजिएगा। मैं बताते चलूं, यदि आपको पूर्व से कोई एलर्जी वाली परेशानी है, कोई रोग है, तो ये रोग, ये परेशानी आपको परेशान कर सकती है। जिनको कफ जन्य रोग की शिकायतें होती हैं, जिनको मौसमी शिकायतें थोड़ी ज़्यादा होती रहती हैं, वो अपना विशेष ध्यान रखें। अब बात यदि आपके भाग्य की करें तो भाग्य का साथ थोड़ा कम मिलेगा। कार्यक्षेत्र में उठापटक की स्थिति रहेगी। एक और बात, जो भी काम करिए पहले से उसको सोच लीजिए, विचार कर लीजिए, सामान्य धारा में आज जीवन को बहने दीजिए, व्यर्थ का प्रेशर मत लीजिए। बेरोजगार हैं तो आज रोजगार के लिए किया गया प्रयत्न भी कोई विशेष लाभ प्रदान करते नहीं दिखाई पड़ दिखा रहा है। लेन देन के मामले में आपको पूरी तरह से सावधानी बरतनी होगी और आज दूसरों के चक्कर में पड़ेंगे तो आपका पूरा का पूरा समय बर्बाद होगा। दूसरों के काम में न दखलंदाजी करनी है, न दूसरों के काम में पड़ना है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा नहीं कहूंगा। और यदि आपके दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन में भी थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है।
ससुराल पक्ष के विशेष हस्तक्षेप के कारण आज असंतुष्टि आपको होने वाली। स्वास्थ्य के मामले में देखें तो सिर दर्द और मानसिक परेशानी रहेगी। लकी अंक आपके लिए आज एक है और लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश आप ना करें। मकर के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज सप्तम का संचरण है। ये चंद्रमा शनि और फिर पूरे दिन बुध के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। अब देखा जाए तो आज का दिन जो है आपके लिए अगर देखें तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि आप स्वयं बुध के प्रभाव में हैं। बुध के प्रभाव में आपका होना हर तरह से बहुत बढ़िया है। गणेश जी के मंदिर में जाइए, गणेश जी का दर्शन करिए और साथ ही साथ तुलसी जी के जड़ में जल अर्पित करिए, कपूर से उनकी आरती करिए। दिन बहुत बढ़िया है। सप्तम का चंद्रमा आपकी लाभप्रद स्थिति उत्पन्न करेगा, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि लाएगा। जो भी निर्णय लेना हो लीजिए, बस जल्दबाजी में मत लीजिएगा, अन्यथा धन हानि हो सकती है। बाकी कार्यस्थल पर देखें तो दिन बहुत बढ़िया है। काम थोड़ा ज्यादा होगा, वर्कलोड आप पर ज्यादा होगा, पर इसमें भी चिंता नहीं, क्योंकि जो साथी सहयोगी आपके हैं वो सहयोग करेंगे, सहयोग मिलेगा और आपके काम बनेंगे। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से भी दिन बढ़िया है। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, बस लापरवाही नहीं करनी है, जल्दबाजी नहीं करनी है, इसी से आपका नुकसान होने वाला है। किस्मत का साथ आज आपको मिलेगा और किस्मत के सहारे आप अपने सारे कार्य आज अपने पूर्ण कर सकते हैं। जीवन साथी का साथ मिलेगा, जीवन साथी के स्वास्थ्य में यदि कहीं कोई परेशानी थी वो दूर होगी। और बात यदि आपके स्वास्थ्य की कर ली जाए तो स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी नहीं, स्वास्थ्य आपका ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध के मामले में आज का दिन बढ़िया है। विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं अच्छा कहूंगा। लकी अंक आपके लिए आज छह है और लकी कलर आपके लिए आज हरा है। निवेश अवश्य करिए। कुंभ के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज षष्ठ का संचरण देखा जाए तो बुध, शनि और फिर पूरे दिन बुध के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण। ये ग्रह स्थिति आपके लिए आज विशेष कारगर है, क्योंकि देखा जाए तो आपके ऊपर जो विशेष प्रभाव रहने वाला है वो बुध का है और बुध के प्रभाव में आप हैं तो श्रेष्ठ दिन। तुलसी जी के पौधे में आज जल अर्पित करिए और उनकी आरती करिएगा। गणेश जी के मंदिर में अगर दर्शन कर लें तो कहना ही क्या, ये सोने पर सुहागा सिद्ध होगा। दिन बहुत अच्छा है। षष्ठ का चंद्रमा आज आपके लिए अच्छी स्थिति उत्पन्न करेगा। बस मैनेजमेंट के साथ आपको काम करना है। सभी से मिलिए, मुस्कुरा करके मिलिए, क्या अपना क्या पराया, सबको अपना बना करके चलिए। कारोबारियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। कारोबार से जुड़ा कोई बड़ा फैसला करने की सोच रहे हैं तो कर लीजिए, दिन बहुत अच्छा है। बाकी कार्यस्थल पर भी दिन आपका बहुत बढ़िया बीतने वाला है। कोशिशें आपकी सफल होंगी। कोई महत्वपूर्ण कार्य जो बहुत दिनों से आप नहीं कर पा रहे थे वो कार्य बनेगा, उसमें आपको विशेष सफलता मिलेगी। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यापार में लाभ होगा। यात्रा आपके लिए पूरी तरह से लाभप्रद सिद्ध होने वाली है और कोई भी बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो भी कर सकते हैं। वाहन चलाते समय बस सावधानी बरतिएगा। अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव देने और लेने दोनों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई परेशानी साधारणतः देखा जाए तो जिनको एलर्जी इत्यादि की दिक्कतें हैं वो अपना ध्यान रखें। विद्यार्थियों के दिन बेहद खास है, बहुत श्रेष्ठ। आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी, दिन आपके लिए अच्छा है। स्वास्थ्य में मैं कह चुका हूं कोई दिक्कत नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज हरा है। निवेश करें।
मीन के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज पंचम का संचरण देखा जाए तो शनि और बुध के नक्षत्र में चंद्रमा का पूरे दिन संचरण है। अब बुधवार का दिन और गोचर कुंडली की स्थिति को देखते हुए आप देखें तो मंगल के पूरी तरह से प्रभाव में है। मंगल का आपके ऊपर विशेष प्रभाव होना अत्यंत श्रेष्ठ है। लाल चंदन का टीका अपने माथे पर लगाइए। ओम क्राम क्रीम क्रौम सह भौमाय नमः इस बीज मंत्र का 108 बार जप कर लीजिएगा। बाकी दिन अच्छा आपका बीतने वाला है। सबसे मिलजुल करके चलिए, कदम बढ़ाते हुए आप आगे बढ़ते चले जाइए। गुस्सा मत करिए, क्रोध मत करिए, अपने उत्तेजना अपने क्रोध पर नियंत्रण रखिए। जहां तक हो सके सबसे मिलजुल करके आगे बढ़िए, सबका सहयोग करिए, आपको भी सहयोग मिलेगा। और यूं समझ लीजिए कि आज मन बना करके ही घर से निकलना निकलना है कि सारे काम पूरे करके आऊंगा, बिगड़े काम भी आज आप बना लेंगे। मेहनत से पीछे मत हटिएगा, सफल होंगे। कार्यक्षेत्र में विवाद की स्थिति भी उत्पन्न होती है तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो अवश्य करिए। मेरी सलाह है कि नया कार्य शुरू करने की बजाय जो नियमित कार्य है उन्हीं को पूरा करने का प्रयत्न करिए। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यवसाय में आपको सफलता मिलने वाली है, खुशी मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में आज कोई विशेष परेशानी तो नहीं है। हाँ, पहले से ही यदि पेट जन्य कोई तकलीफ या परेशानी आपको थी तो आपको स्वास्थ्य का अपने ख्याल रखना होगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। प्रेमी से प्यार मिलेगा, सम्मान मिलेगा। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा है। बाकी लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश आप करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।